आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अगर आप E-Invoicing नहीं करेंगे तो अब आपको पेनल्टी लग जाएगी। सर आप ये कैसी बातें कर रहे हो? भैया देखो, ताज़ा ताज़ा नोटिस आया है 10 जनवरी को, 10 जनवरी 2024 को नोटिस आया है फाइनेंशियल ईयर 23-24 के लिए। व्यक्ति का जुर्म क्या है? Fails to issue E-Invoice. उसने E-Invoice इशू नहीं करे तो उस पर पेनल्टी लग गई। तो भैया कौन से सेक्शन में पेनल्टी लगी है? सर सेक्शन 122 में पेनल्टी लगी है। सर सेक्शन 122 में कौन से सेक्शन में पेनल्टी लगी है ये नोटिस के अंदर नहीं बताया, ये तुम्हारे को चेक करना पड़ेगा कि सेक्शन 122 में कौन से सब सेक्शन में पेनल्टी लगी है। सर सेक्शन 122 कहता क्या है? भैया बात सुन लो, आज शाम को, आज शाम को सैटरडे को हमारा पेनल्टी के ऊपर सेक्शन है, ठीक है ना, जिसके अंदर हम सारी पेनल्टी बताएंगे, तो वहीं पर हम ये भी डिस्कस करेंगे। अगर किसी को ज्वाइन करना है तो अभी ज्वाइन कर लेना, और अगर किसी की क्लास छूट जाए तो हमारे ऐप पर जाकर रिकॉर्डिंग क्लास ले लेना। सर कहता क्या है सेक्शन 122? भाई देखो सेक्शन 122 में दो जगह पेनल्टी लग सकती है इस केस में। पहला केस है सेक्शन 122 सब सेक्शन 1, ठीक है, उसका क्लोज 1। ये क्या कहता है? सप्लाईज एनी गुड्स और सर्विस और both without issue of any invoice. अब इस वाले केस में हुआ क्या होगा, क्लाइंट ने क्या करा होगा, E-Invoicing इशू नहीं करा होगा, उसकी जगह पर नॉर्मल इनवॉइसिंग कर दी होगी। और जब उसकी जगह पर आप नॉर्मल इनवॉइसिंग कर देते हो तो हमारा जो रूल है वो ये कहता है कि भाई अगर आपके ऊपर E-Invoicing एप्लीकेबल था और अगर आपने नॉर्मल इनवॉइसिंग करा तो हम ये मानेंगे कि आपने इनवॉइस इशू नहीं करा, और अगर आपने इनवॉइस इशू नहीं करा तो सेक्शन 122 के अंदर आपको पेनल्टी लग जाएगी। सेक्शन 122 सब सेक्शन 1 क्लोज आई 1, ठीक है ना। अब इसमें आपने पूछा होगा सर इसमें कितनी पेनल्टी लगेगी, तो यहाँ पर यह लिखा हुआ है कि भाई इसके अंदर जो पेनल्टी लगेगी जितना भी आपने टैक्स इवेडेड करा होगा वो लगेगी, या टेन थाउजेंड रुपीज़ लगेगी। तो सर हमने तो टैक्स इवेडेड करा नहीं, क्योंकि हमने तो सारी सेल को G S T R 1 में दिखाया, थ्री बी में दिखाया, तो टैक्स इवेडेड तो हुआ नहीं, तो हमने तो सिर्फ E-Invoicing इशू नहीं करी। तो आप ये मान लो इनवॉइस इशू नहीं करा तो हमारे ऊपर दस हज़ार की पेनल्टी सी जी एस टी में लगा देते, दस हज़ार की पेनल्टी एस जी एस टी में। भैया ये वाली बात GST ऑफिसर्स को भी पता थी कि अगर मैं सेक्शन 122 सबसेक्शन 1 के अंदर पेनल्टी लगाऊंगा तो मेरे को सिर्फ बीस हज़ार की पेनल्टी लगेगी। तो यहाँ पर असेसिंग ऑफिसर ने सेक्शन 122 तो यूज करा लेकिन सबसेक्शन 1 यूज नहीं करा। तो सर फिर कौन सा यूज करा, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ।
उन्होंने यूज करा section 122 subsection 3। Sir section 122 subsection 3 क्या कहता है? सेक्शन 122 सबसेक्शन 3 कहता है एनी पर्सन हु, ठीक है ना, फेल्स टू इशू इनवॉइस, कि अगर कोई व्यक्ति इनवॉइस इशू करने से फेल हो जाता है in accordance with the provision of this act और रूल्स मेड देयर अंडर, और आप अगर इनवॉइसिंग नहीं कर रहे, E-Invoicing नहीं कर रहे इस प्रोविजन के हिसाब से, तो आपको एक पच्चीस हजार रुपये की पेनल्टी लग जाएगी। तो यहाँ पर पच्चीस हजार की CGST में लग जाएगी, पच्चीस हजार की SGST में लग जाएगी। तो अब आपको ये बताना है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर कि अगर E-Invoicing का केस है तो यहाँ पर पेनल्टी सेक्शन 122 एक में लगनी थी या सेक्शन 122 3 में लगनी थी। सर दोनों में फर्क क्या है? अगर सेक्शन 122 एक में पेनल्टी लगती तो दस दस हजार की लगती, और अगर सेक्शन 122 3 में पेनल्टी लगा रहे हो तो वहां पर पच्चीस हजार की लग सकती है, लेकिन जरूरी नहीं है। आप छोटा सा बीच बोलकर आप इसकी पेनल्टी को कम भी कर सकते थे, लेकिन GST ऑफिसर ने कहा नहीं भैया मैं क्यों कम करूं, इन्होंने तो CGST में भी पच्चीस हजार लगा दी, SGST में भी पच्चीस हजार लगा दी, और कमाल देखो IGST में भी पच्चीस हजार लगा दी और कहा कि भाई साहब पिछहत्तर हजार की पेनल्टी दे दो। अब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि क्या ये पेनल्टी 122 एक में अगर लगती तो क्या दस दस हजार में छूट नहीं जाते? बोलो भाई साहब, छूट जाते या नहीं छूट जाते? हाँ सर बिल्कुल छूट जाते। तो अगर आपको ऐसा पेनल्टी का नोटिस आता है तो आप सिंपल इस वाले केस में क्या करना, आप सेक्शन 122 1 को कोट करना कि भाई साहब मेरे ऊपर जो पेनल्टी लगाओ वो तो 122 एक में लगाओ। और साथ में ना एक हाई कोर्ट की जजमेंट है जो हमने इस महीने की मैगजीन में दी है, वहां पर भी असेसिंग ऑफिसर ने छप्पन लाख की पेनल्टी लगाई थी, लेकिन छप्पन लाख की पेनल्टी को बाद में दस हजार रुपए की पेनल्टी में कन्वर्ट कर दिया था। छप्पन लाख की पेनल्टी को बाद में दस हजार की पेनल्टी में कन्वर्ट कर दिया था। तो आप ये वाले हाई कोर्ट की जजमेंट लगा सकते हो। समझ में आई मेरी बात? क्लियर सिक्योर्ड सर्विस वाले में। तो इस वाले में क्या है कि जो आपको पेनल्टी पिछहत्तर की लगी है तो मेरे हिसाब से दस दस हजार की लग के छूट जानी चाहिए। सर पेनल्टी लगनी ही क्यों चाहिए? अभी तो E-Invoicing के बारे में हम लोगों को पता ही नहीं है। कभी ये टर्नओवर दस करोड़ करते हैं, कभी पाँच करोड़ करते हैं, तो क्या ये पेनल्टी वैसे नहीं छूट जानी चाहिए? भाई अगर, अगर आप देखो तो कोई इतना बड़ा ऑफेंस नहीं है। सर इतना बड़ा ऑफेंस क्यों नहीं है? E-Invoicing करनी थी नहीं करी, क्योंकि भाई गवर्नमेंट ने भी तो, गवर्नमेंट ने भी तो एडवाइजरी निकाल के ये बोला था, गवर्नमेंट ने भी तो एडवाइजरी निकाल कर ये बोला था कि जिनकी E-Invoicing पेंडिंग है वो E-Invoicing इशू कर लो अपने। तो वहां पर तो उन्होंने ये नहीं बोला था कि हम पेनल्टी लगाएंगे, लेकिन यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर GST डिपार्टमेंट आपको पेनल्टी लगा रहा है। तो भैया अगर किसी के ऊपर E-Invoicing एप्लीकेबल है, अगर किसी के ऊपर E-Invoicing एप्लीकेबल है और अगर वो इनवॉइसिंग नहीं कर रहा तो इस बात को ध्यान से समझ लो, उसके ऊपर पेनल्टी के नोटिस आ सकते हैं। फिर आपको इसका रिप्लाई करना पड़ेगा। रिप्लाई करने में आप ये कह सकते हो कि भाई साहब हमारी जो पेनल्टी है वो कम कर दो, ये माइनर बीच है, सेक्शन 126 को कोट करते हुए, या गलती हो गई, एडवाइजरी इन्होंने इशू करी थी कि भाई जो पेंडिंग E-Invoicing है वो कर लो। या आप ये कह सकते हो कि भाई साहब एक सौ बाईस एक में पेनल्टी लगा दो दस दस हज़ार की, तो बीस हज़ार में आप छूट सकते हो पिछहत्तर हज़ार की जगह। ठीक है, आईजीएसटी में जो पेनल्टी लगी है पच्चीस हज़ार की, सही है या गलत? अगर आईजीएसटी में लगी रही थी तो पचास हज़ार की लग जाती, क्योंकि वहाँ पर तो डबल अमाउंट है। अरे नहीं सर, वहाँ डबल नहीं होता, अगर आईजीएसटी की पेनल्टी है तो पेनल्टी के लिए तो पच्चीस ही पड़ेंगे, ठीक है ना। तो मैंने किसी नोटिस में आईजीएसटी की सेपरेट पेनल्टी लगते हुए ज़्यादातर केस में नहीं देखा जहाँ पर टैक्स नहीं है। अगर टैक्स है तो पेनल्टी लगती है, लेकिन यहाँ पर इन्होंने पेनल्टी लगाई है पच्चीस हज़ार की। तो कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताओ क्या ये सही है या नहीं, तो इसका आप रिप्लाई दे सकते हो। और अगर आपने अभी तक अर्जुन कोर्स ज्वाइन नहीं करा तो फटाफट से अर्जुन कोर्स ज्वाइन कर लो। सर पहली क्लास कैसी लगी यूट्यूब पर देखकर बताना, या हमारा ऐप Download कर लो, वहाँ पर अर्जुन क्लास की पहली क्लास हमने फ्री डाल रखी है और दस घंटे का कोर्स फ्री डाल रखा है। तो फटाफट से ज्वाइन कर लो बैच को, जिससे कि आप अपनी नॉलेज को एनहेंस कर सको। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। इस वीडियो को देखने के लिए, ढेर सारा प्यार देने के लिए आपका धन्यवाद।